हेलो दोस्तों, मनुष्य एक यूनिसेक्सुअल यानी एक लिंगी जंतु होता है और मनुष्यों में नर जनन तंत्र अलग होता है और मादा जनन तंत्र अलग होता है। तो दोस्तों, हम इस वीडियो में यह जानने की कोशिश करेंगे कि नर जनन तंत्र अर्थात Male reproductive system कैसा होता है और उसमें कौन कौन से अंग इस जनन की प्रक्रिया में भागीदारी करते हैं। तो चलिए जानते हैं नर जनन तंत्र अर्थात Male reproductive system के बारे में। दोस्तों, नर जनन तंत्र में जो मुख्य अंग भागीदारी करते हैं वो इस प्रकार हैं, जैसे वृषण कोश जिसको स्क्रोटल सैक बोलते हैं, वृषण जिसको टेस्टिस बोलते हैं, नर जनन वाहिनियाँ जिसको डक्ट्स बोलते हैं, सहायक ग्रंथियाँ जिनको एसेसरी ग्लैंड्स बोलते हैं, शिश्न जिसको पेनिस कहते हैं, अधिवृषण जिसको एपिडिडाइमिस बोलते हैं और शुक्राशय जिसको स्पर्मेथिकी बोलते हैं। और इसके अलावा और भी कई सारे अंग और ग्रंथियाँ इस Male reproductive system यानी नर जनन तंत्र में भागीदारी करते हैं और जनन की प्रक्रिया में अपना योगदान देते हैं। तो दोस्तों, चलिए इस वीडियो में हम इन नर जनन तंत्र और इन नर जनन तंत्र में भाग लेने वाले मुख्य अंगों के बारे में एक एक करके अध्ययन करते हैं। दोस्तों, यह चित्र Male reproductive system का फ्रंट व्यू यानी सामने से लिया गया चित्र है। इस चित्र में नर जनन तंत्र में भाग लेने वाले मुख्य अंगों को दिखाया गया है। नर जनन तंत्र का जो सबसे मुख्य अंग होता है उसे टेस्टिस या वृषण बोला जाता है और इस वृषण में ही कुछ कुंडलित संरचनाएं पाई जाती हैं जिसको एपिडिडाइमिस या अधिवृषण भी कहा जाता है। इसके अलावा एक वास डिफरेंस यानी शुक्रवाहिनी नलिका होती है जो शुक्राणुओं को ले जाने का काम करती है। इसके अलावा seminal vesicles, Cowper glands, bulbourethral gland, prostate gland, urethra, penis यानी कई प्रकार के अंग इस नर जनन तंत्र के में बहुत सारी भागीदारी करने का काम करते हैं। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग इन सभी अंगों को एक एक करके अध्ययन करने की कोशिश करते हैं और उनके क्या काम होते हैं जिसके द्वारा जनन की प्रक्रिया सुगमता से हो पाती है, इसके बारे में भी जानने की कोशिश करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं ये नर जनन तंत्र यानी Male reproductive system के एक एक अंगों के बारे में। तो चलिए जानते हैं वृषण कोश यानी स्क्रोटल सैक के बारे में। दोस्तों, इस चित्र में ध्यान से देखिए कि वृषण कोश यानी स्क्रोटल सैक टेस्टिस के चारों तरफ एक त्वचा का बना हुआ थैलेनुमा संरचना होता है, जो धड़ के सामने तथा शिश्न के आधार पर दोनों टांगों के बीच लटका होता है। इसके अंदर ही दोनों वृषण बंद रहते हैं। यह एक पेशीय स्क्रोटल सेप्टम के द्वारा वृषण कोश की गुहा को दो अर्धभागों में भी बांटता है और प्रत्येक अर्धभाग में एक एक टेस्टिस उपस्थित होता है। यह वृषण कोश एक ताप नियामक यानी थर्मोरेगुलेटर का भी काम करता है। इसका ताप शरीर के ताप से 2 डिग्री सेल्सियस नीचे रहता है, जिससे इसमें शुक्राणु आसानी से रह पाते हैं और हमारे शरीर की हीट, जिसका ताप 37 डिग्री सेल्सियस होता है, उससे बच जाते हैं और ये शुक्राणु एक्टिवेट रहते हैं और मर नहीं पाते हैं। इसलिए यह वृषण कोश हमारे शरीर के ताप से उन शुक्राणुओं को भी बचाने का काम करता है। वृषण कोश के बाद अब जानते हैं वृषण यानी टेस्टिस के बारे में। दोस्तों, वृषण ही मनुष्य का प्राथमिक अंग होता है, जिसे प्राइमरी सेक्सुअल ऑर्गन भी कहा जाता है और इसकी संख्या मनुष्यों में एक जोड़ी अर्थात दो होती हैं। दोस्तों, मनुष्य में 4 से 5 सेंटीमीटर लंबे तथा 2.5 सेंटीमीटर मोटे तथा लगभग 20 से 25 ग्राम भार वाले गुलाबी रंग के दो टेस्टिस पाए जाते हैं। शिशु अवस्था में ये टेस्टिस एब्डोमिनल कैविटी के अंदर किडनी के पास स्थित होते हैं, लेकिन एडल्ट में यह एब्डोमिनल कैविटी के बाहर पेनिस के आधार पर स्क्रोटल सैक में बंद रहते हैं। दोस्तों, ये टेस्टिस बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्सुअल ऑर्गन होते हैं, क्योंकि इन्हीं टेस्टिस के अंदर ही स्पर्म्स का फॉर्मेशन होता है, यानी शुक्राणुओं का निर्माण होता है और इसी टेस्टिस के द्वारा ही मनुष्य के जो सेक्सुअल कैरेक्टर शो करने का कारण होता है वो इन्हीं के द्वारा स्रावित कुछ स्पेशल हार्मोन्स के द्वारा ही होता है। दोस्तों, मनुष्यों में पाए जाने वाले टेस्टिस एक स्पेशल प्रकार का हार्मोन जिसको टेस्टोस्टेरोन कहा जाता है का सेक्रेशन करता है और इस टेस्टोस्टेरोन हार्मोन के कारण ही जो वृषण के द्वारा स्रावित होता है मनुष्य के सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर प्रकट होने का काम करते हैं। मनुष्यों का सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर वह होता है जो उसकी प्यूबर्टी एज के बाद उसके शरीर में उत्पन्न होना शुरू होता है। जैसे इस टेस्टोस्टेरोन हार्मोन के कारण ही मनुष्य में दाढ़ी मूछ का आना स्टार्ट हो जाता है और उसकी आवाज़ थोड़ी भारी हो जाती है, उसकी मांसपेशियां मजबूत हो जाती हैं। तो ये सभी काम मनुष्य के टेस्टिस के द्वारा स्रावित हार्मोन जिसको टेस्टोस्टेरोन कहा जाता है के द्वारा ही संपन्न हो पाता है। तो दोस्तों, टेस्टिस एक Male reproductive system का सबसे इम्पॉर्टेंट ऑर्गन होता है, क्योंकि इस टेस्टिस के द्वारा ही एक तो स्पर्म का फॉर्मेशन होता है और दूसरे सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर शो करने वाले कुछ स्पेशल हार्मोन्स का भी स्रावण इन टेस्टिस के द्वारा होता है, जिसको टेस्टोस्टेरोन कहा जाता है। टेस्टिस के बाद अब बात करते हैं एपिडिडाइमिस यानी अधिवृषण के बारे में। दोस्तों, अधिवृषण या एपिडिडाइमिस एक पतली व लगभग 6 मीटर लंबी नलिका से बनी संरचना होती है। यह बहुत ही ज़्यादा क्वाइल्ड होकर लगभग 4 से 5 सेंटीमीटर लंबी चपटी व कॉमा के आकार की एक संरचना बनाती है, जिसको अधिवृषण या एपिडिडाइमिस कहते हैं, जो वृषण के अगले, पिछले व बाहरी किनारे के साथ चिपकी होती है। दोस्तों, यह एपिडिडाइमिस एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट नलिका होती है, जिसका मुख्य काम वृषणों से शुक्रवाहिनी नलिका में शुक्राणुओं के पहुंचने के लिए मार्ग प्रदान करना होता है। इसके अलावा इजैकुलेशन से पहले शुक्राणुओं को स्टोर करके उसको पोषण प्रदान करना होता है और निषेचन के लिए शुक्राणुओं का परिपक्वन भी इसी अंग में होता है। तो दोस्तों, अधिवृषण भी एक बहुत इंपॉर्टेंट सेक्सुअल ऑर्गन होता है Male reproductive system का। इसके बाद की संरचना शुक्रवाहिनी या शुक्रवाहक, जिसे वास डिफरेंस कहा जाता है, होती है। दोस्तों, यह नलिका लगभग 45 सेंटीमीटर लंबी होती है, जो एपिडिडाइमस से शुरू होकर और एक इजैकुलेटरी डक्ट का फॉर्मेशन करती है। यह नलिका यूरिनरी ब्लैडर के पीछे से निकलकर बाद में इजैकुलेटरी डक्ट में जाकर खुलती है। इसके बाद की संरचना को स्कल वाहिनी या इजैकुलेटरी डक्ट कहते हैं। यह लगभग 2 सेंटीमीटर लंबी व पतली दीवार की बनी होती है। दोनों ओर की स्खलन वाहिनियाँ प्रोस्टेट ग्लैंड में से निकलने के बाद यूरेथ्रा में खुलती हैं। इस इजैकुलेटरी डक्ट के बाद मूत्रमार्ग या यूरेथ्रा होता है। यह मूत्राशय से निकलकर स्खलन वाहिनी यानी इजैकुलेटरी डक्ट से मिलकर एक मूत्र जनन नलिका, जिसे यूरिनोजेनाइटल कैनाल कहते हैं, बनाती है। इसमें से होकर मूत्र, शुक्राणु तथा शुक्राशय, प्रोस्टेट ग्रंथि तथा काउपर ग्लैंड के स्राव बाहर निकलते हैं। यूरेथ्रा लगभग 20 सेंटीमीटर लंबी होती है तथा शिश्न में से होकर उसके शीर्ष पर एक यूरिनोजेनाइटल ऑपरेटर द्वारा बाहर निकलती है। इसके बाद शिश्न यानी पेनिस उपस्थित होता है। यह शिश्न पुरुषों में पाया जाने वाला एक बेलनाकार कॉपुलेटरी ऑर्गन होता है, जिसके अंदर से यूरेथ्रा निकलती है और इसी यूरेथ्रा के रास्ते से ही शुक्राणु और मूत्र मनुष्य के शरीर से बाहर निकलते हैं।
दोस्तों, इन अंगों के अलावा Male reproductive system में कुछ सहायक ग्रंथियां, जिन्हें एसेसरी ग्लैंड्स भी कहा जाता है, पाई जाती हैं। ये एसेसरी ग्लैंड्स निम्न होती हैं, जैसे एक एसेसरी ग्लैंड जिसको प्रोस्टेट ग्लैंड कहते हैं, यह Male reproductive system में पाई जाती है। इसके अलावा काउपर ग्लैंड्स पाई जाती हैं और एक सेमिनल वेसाइकल्स जिसे शुक्राशय कहा जाता है भी पाई जाती हैं। इन ग्रंथियों का यह काम होता है कि शुक्राणुओं को अपने स्रावित पदार्थ से मिलाकर सीमेन का फॉर्मेशन करना। जैसे इस चित्र में देखिए कि बल्बो यूरिथ्रल ग्लैंड मनुष्य के Male reproductive system के किस जगह पे स्थित होता है और इसके अलावा दो अन्य ग्रंथियां जिसको प्रोस्टेट ग्लैंड और सेमिनल वेसाइकल जिसको शुक्राशय कहते हैं, इन दोनों ग्लैंड्स की स्थिति Male reproductive system में कहाँ होती है उसको इस चित्र के द्वारा दिखाया गया है। तो और इन तीनों ग्रंथियों का मुख्य काम जनन की प्रक्रिया को सुगम बनाना और शुक्राणुओं के साथ मिल करके सीमेन यानी वीर्य का फॉर्मेशन करना होता है। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोगों ने Male reproductive system यानी नर जनन तंत्र को बहुत ही विस्तार से जाना और उसके सभी अंगों के बारे में और उनके कार्य के बारे में भी जाना। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसा लगा इसे हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं और इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।